जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही वह के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं dream11 women super smash T20 जो खेला जाएगा Central Hinds versus Otago Sparks के बीच में, इसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। और सबसे पहले आप एक बात समझ लो, अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में आपको अपडेट्स आने के बाद, पिच रिपोर्ट क्लियर आने के बाद बदलाव दिखेंगे। वो अपडेट्स कहाँ पे मिलेगा आपको? सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम कर लेना है। इसी वीडियो को जाने है कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में, पहला कमेंट में दोस्तों पिंड मैसेज में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा। अब आते हैं, बात कर लेते हैं विनिंग परसेंटेज को लेके। तो ओटैगो स्पार्क्स नो डाउट अभी टॉप फॉर्म में चल रही है, लेकिन दोस्तों सेंट्रल हिंड्स के पास बहुत बड़े बड़े प्लेयर सब टच में आ गए हैं, जिसमें से दोस्तों इनका विकेट कीपर एंड डॉट को लेकर बात कर लो, या जेस वाटकिन को लेकर दोस्तों आप लोग बात कर लो, या कुछ इनसे अलावा बात करने जाओ हन्ना रॉबे भी बहुत बड़ी पिक है। ये बात और है कि पिछले मैच में एक ओवर में बीस बाईस रन खा गई थी और मैच हरवा दी थी। लेकिन दोस्तों इसके बाद भी अगर आप देखो क्लॉडिया ग्रीन भी फॉर्म में आ चुकी है, तो टीम ये टच में दिख रही है मुझे और ये आपको अच्छा खासा खेलते हुए आज नजर आ जाने वाली है। विनिंग परसेंटेज को लेकर बात करें तो यहाँ पे ओटैगो स्पार्क्स की विनिंग चांसेस तकरीबन पैंसठ परसेंट के आसपास है। वहीं अगर हम बात करेंगे सेंट्रल हिंड्स की तो इसके विनिंग चांसेस मुझे थर्टी फाइव परसेंट के आसपास दिख रही है इस मैच में, ठीक है ना। अब चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं दोनों टीम ने जो स्क्वाड अनाउंस किया है उसको लेके। तो आइए यहाँ पे स्क्वाड देख लेते हैं। मैंने अपने टेलीग्राम पे दे रखा है दोनों टीम का स्क्वाड। तो यहाँ आप लोग जब आइएगा तो देखिएगा, तो यहाँ आपको दिख जाएंगे सेंट्रल हिंड्स का जो स्क्वाड दिखेगा वो आपको कुछ ऐसा दिख जाएगा, जहां आपको कैप्टनसी जेस वाटकिन करते नजर आ जाएंगे। इसके अलावा एंड डॉट, देखिए मैडम जी कितनी प्यारी हंस रही है, बोल रही है कि आज तो भाई साहब सामने वाली टीम को फेंटी लगा ही देना है, लेकिन सामने वाली टीम कमजोर थोड़ी ना है, वो भी आपको दिखाते हैं आगे वो क्या कह रही है। यहाँ पे आओगे तो आप लोग देखोगे एन डॉट को विकेट की है, पीछे नजर आएंगी। इसके अलावा G Atkinson, Ocean Bartlett, Amy Cunningham, C Green, M Greig, M Hanson, M Rees, Rosie Vermeer, C Pedersen, Hannah Rowe और के टॉमलिंसन। अगर हम सामने की टीम को लेकर बात कर लें तो यहाँ आपको नजर आ जाने वाली है भाई साहब, देखो वो हंस रही थी तो ये बॉल दिखा रही है उनको, बोल रहे हैं मैडम तुम आ तो जाओ फील्ड पे, फिर दिखाते हैं क्या होने वाला है वहाँ पे। तो यहाँ आपको दिखेंगे Suzie Bates, Emma Black, C Blakely, Eden Carson, Katie Abraham, Vaughan, Polly English, Bella James, M Lamplough, Molly Law, Katey Martin और सोफी ओल्डरसो। अगर डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो यहाँ देखो भाई पिछले मैच में ऐसा हुआ था ना कि इमा ब्लैक स्टार्ट में ही चार ओवर डाल दी थी, जो कि आपको अमूमन तौर पे दो ओवर डेथ में अपना डालती नजर आने वाली है। इसके अलावा आपको दिख जाएंगे कैटी इब्राहिम डेथ में गेंदबाजी डालते हुए। कभी कभी मैंने देखा है कि ये स्पिनर को लेकर भी डेथ में जाते हैं, चाहे वो कैटी एंडरसन हो या फिर कैट एंडरसन बोल दिए दोस्तों, कैटी यहाँ से कौन चलेगी भाई, स्पिनर कहाँ चलेगी, ईडन कार्सन, एडन कार्सन हो या फिर दोस्तों सोफी ओल्डर्स हो। अब यहाँ पे बात करोगे, यहाँ आपको डेथ में नजर आ जाएंगी एक तो आर मेयर आपको डेथ में दिखेंगी, दूसरा एम हेंसन आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ जाने वाली है। अब आइए हम देख लेते हैं दोनों टीम का जो लास्ट मैच खेला गया उसमें दोनों टीम का प्रदर्शन अभी तक कैसा रहा है। तो दोस्तों लास्ट मैच जब सेंट्रल हिंड्स खेली थी तो वो कैंटरबरी मैजिशियन के साथ खेली थी और कैंटरबरी मैजिशियन अपने आप में काफ़ी मजबूत टीम है, उसको हराना थोड़ा मुझे लगता है कि किसी भी टीम के लिए बहुत ही ज़्यादा टफ है और उसको भी फैंटी देने के लिए तैयार थी सेंट्रल हिंड्स की टीम। बात करेंगे बल्लेबाजी में, जेस वटकिन सात की थी एंड और यहाँ से 52 की थी, बेहतरीन पैकेज में से एक है। इसके अलावा जी एटिंगसन 10 की थी, एम ग्रेग 36 रन, हन्ना रॉबे छः, केडी एनिक टॉमलिंसन दो, R Mayer zero, Cunningham नौ, सी ग्रीन यहाँ से की थी छः रन। मुझे समझ से परे लग रहा है कि कनिंघम को इतने नीचे क्यों सेंड किया गया था। अब बात करेंगे गेंदबाजी में, क्लॉडिया ग्रीन बेहतरीन नए बॉल से गेंदबाजी की थी, चार ओवर नौ रन दो विकेट, आर मेयर चार ओवर इक्कीस रन एक विकेट एक मैडन, हन्ना रॉबे मैडम जी को पिटाई लग गया था, चार ओवर अड़तीस run zero wicket, M Hansen तीन ओवर बत्तीस run zero wicket, Jess Watkin चार ओवर तीस रन एक विकेट, एम ग्रेग एक ओवर ग्यारह रन जीरो विकेट। आप सभी से मैं एक बात जरूर बोलूंगा कि आप लोग सेंट्रल हिंड्स का जो भी इस टूर्नामेंट में मैच खेलेंगे सबको एक बार जरूर स्कोर बोर्ड विजिट कर लीजिएगा, वो आपको बेनिफिट देगा टीम बनाते वक्त, ठीक है। अब ओटैगो स्पार्क्स को लेकर बात कर लें तो ये एनबी टीम को फैंटी लगा के आ रही है, जहां पे गेंदबाजी में अगर बात कर लेंगे तो इनका ऑलमोस्ट यही पांच गेंदबाज आपको गेंदबाजी कंप्लीट करते नजर आने वाले हैं। इमा ब्लैक चार ओवर बाईस रन एक विकेट, एम लो चार ओवर तैंतीस run zero wicket, Eden Carson चार ओवर इक्कीस रन एक विकेट, कैटे इब्राहिम चार ओवर सत्ताईस run zero wicket, Sophie Olderso चार ओवर चौबीस रन एक विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे, सूजी बेट्स ने की थी सोलह रन, पॉली इंग्लिश इकतीस रन, कैटी मार्टिन पंद्रह, Katie Braham thirty eight, C Blakely बीस, बेला जेम्स जीरो, मैरीना एक और एडन कार्सन ने की थी एक रन। डेथ बॉलिंग याद रखिएगा यहाँ से आप लोग कि कंफर्म नहीं है, कैटी इब्राहिम तो एक डेथ में डालेंगी, इसके अलावा आपको कार्सन, इमा ब्लैक या सोफी ओल्डरसो में से कोई इनको असिस्ट करते नजर आने वाली है डेथ में। अब आइए इन टीम को लेकर भी मैं बता दूं कि आपको जो भी ओटैगो स्पार्क्स का मैच दिखेंगे इस टूर्नामेंट में उसको जाके एक बार जरूर विजिट कर लीजिएगा। फटाफट चलते हैं और देख लेते हैं अपना dream11 का टीम। विकेट कीपर में बात करें तो आपके लिए तीन बेहतर पिक दिख रहे हैं। एक तो एंडॉड टेक्निकल साउंडेड प्लेयर है, मस्ट पिक में से एक बोलूंगा मैं। उसके अलावा पॉली इंग्लिश को दुनिया इग्नोर कर रही है, आपके लिए बहुत बड़ी डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है, बेहतरीन से भी ऊपर की प्लेयर है। और मैं आपको कह देता हूँ पॉली इंग्लिश नेक्स्ट टू ईयर में आपको दिख जाएंगी न्यूजीलैंड वुमेन से खेलते हुए, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। टेक्निकल साउंडेड वुमेन प्लेयर है और इनके पास शॉट बहुत ही ज़्यादा, हार्ड हिटर भले ही ना हो लेकिन दोस्तों इनके पास टैक्टिक्स और टेक्निकल साउंड वाली बैटिंग जो कहते हैं ना वो पॉली इंग्लिश के पास बहुत ही ज़्यादा है। कैटी मार्टिन आपको विकेट के पीछे नजर आ जाएंगी और आपके लिए एक मस्ट पिक में मैं एक बोल सकता हूं जो कि आपको अच्छा खासा पॉइंट दे सकती है अगर इनकी पहले बल्लेबाजी आ जाए तो। फिलहाल मैंने यहाँ से एंडॉड को ही ट्राई किया हुआ है। बैटिंग में बात कर लेंगे तो सूजी बेट्स आपके लिए अच्छी पिक बन जाएंगी, इसके अलावा एम ग्रेग आपके लिए अच्छी पिक बनेगी। ये दो को ट्राई करना ही है। सेंट्रल हिंड्स पिछले मैच में जी एटिंगसन को ऊपर खिलवा दी थी, वन डाउन खिलवा दी थी, क्या इस मैच में भी वन डाउन खिलवाएगी, ये क्वेश्चन मार्क बना जाएगा। आफ्टर टॉस ये हम लोग फाइनल देख लेंगे कि जी एटिंगसन कहाँ पे खेल रही है। इसके अलावा सी ब्लैकली अगर पहले बल्लेबाजी करती है और टाइगर स्पार्क्स की टीम तो आप लोगों के लिए ठीक ठाक पिक बन सकती है। फिलहाल मैंने एटिंगसन को ट्रैक किया हुआ है। ऑलराउंडर से बात करें तो जे एस वाटकिन को मैंने लिए, इसके अलावा कैटी इब्राहिम को लिए हैं और एडन कार्सन को मैंने फिलहाल अपनी टीम में जगह दिए हुए हैं।
अब आते हैं हन्ना रॉवे के लोग के। अगर इनकी टीम की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं बोलूँगा मस्ट पिक हो जाएगा। रीजन ये डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ जाएंगे और एक्सपीरियंस्ड न्यूजीलैंड वुमेन के क्रिकेटर है, ठीक है। तो आप लोगों के लिए एक मैं बोलूँगा कि अगर इनकी पहले गेंदबाजी आए तो मस्ट पिक जोन में इनको रख सकते हो। बॉलिंग में बात कर लेंगे तो आप लोगों के लिए सी ग्रीन हो जाएंगी, ठीक ठाक पिक, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज डिस्टेंस बना के चल सकते हो। मैंने फिलहाल सोफी ओल्डर्स को लिया हुआ है। इसके अलावा मैंने यहाँ से रोजी वेयर मेयर को ट्राई किया हुआ है सेंट्रल हिंड्स की तरफ से, साथ में मैंने यहाँ से इमा ब्लैक को लिया हुआ है। अब देखिएगा मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ से हन्ना रॉवे के जगह पर अपनी टीम में एम लो को ट्राई कर सकता हूँ। अगर यहाँ से एम लो की पहले गेंदबाजी आए तो, अगर एम लो जाती है सेकंड गेंदबाजी करने तो मैं यहाँ से अपनी टीम में हन्ना रॉवे को लेके जाऊँगा। इस मैच में अगर आप dream11 पे खेलते हो या फिर dream11 जैसे एप्लीकेशन पे खेलते हो जहाँ तीन बैट्समैन मस्ट है, वहाँ पे आपको कुछ ऐसे टीम ट्राई कर लेना है, विकेट के पीछे से एंड आउट को लेना है। फिर बैटिंग में Suzie Bates, M Greig, G Atkinson को लेना है। ऑलराउंडर से आपको दोस्तों यहाँ से ट्राई कर लेने होंगे Hannah Rowe, Kate Abraham, Jess Watkin और एडन कार्सन। बॉलिंग में बात करें रोजी वेयर मेयर, इमा ब्लैक और सोफी ओल्टर्स को आपको ट्राई कर लेने हैं। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन मानो तो आप इस मैच में उन एप्लीकेशन पर ज़्यादा खेलना जहां आप मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो, वहां पे आपकी तगड़ी टीम बनेगी और मैं बोल दूंगा कि वहां आप इन्वेस्टमेंट हाई भी कर सकते हो बिना किसी डाउट के। तो मेरा रिकमेंडेशन मानिएगा तो आप लोग को मैं यही तरजीह दूंगा कि आप लोग स्पोर्ट्सी या इलेवन चैलेंजर्स उन सब एप्लीकेशन पर इन्वेस्टमेंट हाई करना। मेरा स्पोर्ट्सी पे इन्वेस्टमेंट हाई रहने वाला है। वहाँ पे कैसा कुछ टीम बनेगा आइए देख लेते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आपके भाई के one of the favourite application में से एक स्पोर्ट्सी, यहाँ पे I think ये मैच अभी खुला है कि नहीं खुला है, अभी दोस्तों इस मैच को खुला नहीं गया है, तो जैसे ही खुलेगा हम बात कर लेंगे। चलिए इन्हीं पैटर्न पर आधारित है इलेवन चैलेंजर्स, वहाँ पे देख लेते हैं कि क्या टीम बन रहा है। जो वहाँ टीम बनेगा दोस्तों वो भी आपको यहीं पर लगा देना है, क्योंकि सेम पैटर्न वहाँ पर भी है। तो आइए देख लेते हैं इस मैच को अभी ऐड कर दिया गया कि नहीं किया गया। हाँ ऐड कर दिया गया है। चलते हैं देख लेते हैं यहाँ पे क्या करना है। मैं टीम में जाएंगे, यहाँ पे यहाँ पे एन डॉट को जरूर हम लोग लेके जाएंगे। बैटिंग में सिर्फ हम लोग लेके जाएंगे सूजी बेट्स को, इसके अलावा हम लोग किसी और को ट्राई नहीं करेंगे। आप चाहो तो एम ग्रेग को ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर से कैट इब्राहिम, इसके अलावा Jess Watkin, Hannah Rowe, Eden Carson, हमने चारों को ट्राई किया हुआ है। बॉलिंग में हम लोगों ने यहाँ से लिया सोफी ऑल्डर्सो को, इमा ब्लैक को, इसके अलावा मैंने लिया है रोजी वेयर मेयर को और यहाँ से एम लो को मैंने ट्राई किया हुआ है। ये आपके कुछ दस प्लेयर बन जाएंगे, ग्यारहवां प्लेयर टॉस डिसाइड करेगा। अगर सेंट्रल हिंड्स की पहले गेंदबाजी आती है तो आप लोग क्लॉडिया ग्रीन या फिर आप लोग अपनी टीम में लेके जा सकते हो यहाँ से एम हैंसन को, लेकिन मैं यहाँ से लेके जाऊंगा अपनी टीम में फिलहाल कैटी मार्टिन को। आप पॉली इंग्लिश को भी ट्राई कर सकते हो। टीम प्रीव्यू को लेकर बात करें तो इलेवन चैलेंजर्स प्लस स्पोर्ट्स, यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट तगड़े कर देने हैं दोस्तों। वहाँ पे टीम आपके कुछ ऐसे बनेंगे। हाँ ये बात और है कि अगर यहाँ से ओटैगो स्पार्क्स चेस करने जाती है तो मैं हन्ना रॉबे की जगह पर आपको अपने फाइनल टीम में दिख जाऊँगा पॉली इंग्लिश लेते हुए। टीम प्रीव्यू कुछ सिंपल सा बन रहा है, Katey Martin and Dodd wicket के पीछे हैं। उसके अलावा बैटिंग में सूजी बेट्स हैं, ऑलराउंडर से Kate Abraham, Jess Watkin, Hannah Rowe और एडन कार्सन है। फिर बॉलिंग में सोफी ओल्डर्सो, एमलो, इमा ब्लैक और रोजी वेयर मायर है।
अब दोस्तों बात करेंगे पांच वो प्लेयर जिसको आप लोगों को कैप्टन वीसी आपस में रोटेट कर देना है जीएल मिनी जीएल के लिए, स्मॉल लीग के लिए किसको कैप्टन देंगे किसको वीसी देंगे वो भी बात करेंगे। उससे पहले आप लोग जाइए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कर दीजिए। यहाँ पे पांच प्लेयर जो हैं कैप्टन वीसी के लिए, उन्हें पहला नाम है कैटी इब्राहिम का, दूसरा नाम है जेस वाटकिन का, तीसरा नाम है दोस्तों यहाँ से ईमा ब्लैक का, चौथा नाम है एडन कार्सन का और पांचवा नाम दोस्तों मैं बोलूंगा यहाँ से सूजी बेट्स का। ये पांच प्लेयर को आपको आपस में कैप्टन वीसी रोटेट करना है। मुझे उम्मीद है कि आपका टीम काफ़ी तगड़ा बनते नजर आ जाएगा। फिलहाल स्मॉल लीग की बात करें तो मैंने अपना दरिया दिल दिखाया है कैटी इब्राहिम के ऊपर और जेस वाटकिन भी देखो ना कैसे हंस रही है मैडम जी, बोलती है मेरे को भी वाइस कैप्टनसी ट्राई कर लो, मैं भी फेंटी लगाने को तैयार हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने कैप्टनसी कैटी इब्राहिम को दे रखा है और वीसी मैंने जेस वाटकिन को दे रखा है। इनमें अगर कोई बदलाव होते हैं तो अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे कंफर्म देखने को मिल जाएगा। आइए देख लेते हैं dream11 जैसे एप्लीकेशन पे भी क्या कैप्टन क्या वीसी है अपना इस मैच में। तो दोस्तों यहाँ भी आधार सेम ही है, कैप्टनसी हम लोग दिए हैं यहाँ से कैटी इब्राहिम को और वीसी हमने दिया जेस वाटकिन को। लेकिन मैं आपको रिकमेंड फिर से करूंगा कि इन सब मैच में आपको जहाँ पे आपको लगे कि मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई करना चाहिए वो आप dream11 पे इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा कम करना। बाकी उम्मीद करते हैं छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और एक्सचेंज 22 पे जाइए, ये मैच आपको कुछ देर के बाद दिख जाएगा, वहाँ पे बाय सेल मल्टीबैगर कर लीजिएगा। जो लगे आज अच्छा कर सकता है उसको बाय कर लीजिए, जो लगे कि फ्लॉप जा सकता है उसको सेल कर दीजिए। मल्टीबैगर में दोस्तों कम से कम पाँच प्लेयर को जरूर होल्ड करके रखिए, दस बार पाँच बार जो भी आपका अमाउंट बजट अलाउ करे उसको होल्ड करके रख लीजिए। और जाइए कमेंट सेक्शन में आप लोग अपना एक्सचेंज 22 का पिक भी बताइएगा और किसी भी प्लेयर को लेकर अगर आपको कोई सजेशन देना हो कि राजा भाई आप इसको कैप्टन दे दो, इसको बीसी दे दो, या फिर आप इस प्लेयर को पिक कर लो, वो सजेशन आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए, क्योंकि आपके सजेशन के बाद मुझे बहुत सारे कॉन्फिडेंस लेवल गेन हो जाते हैं और मैं उस प्लेयर को लेकर सोचता ज़्यादा हूँ। फिर जो फाइनल टीम बनते हैं वो मैं आप लोग को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवाता हूँ। तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक आप लोग ज़रूर दिया कीजिए, जो भी मैच का मैं वीडियो देता हूँ उसको लेके।